हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त आकाश। तो दोस्तों आज का ये टॉपिक हम लोग का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर गांव में आप कोचिंग सेंटर खोलना चाहते हैं, मतलब ट्यूशन क्लासेस, तो कैसे उसको अच्छे से खोल सकते हैं, कैसे उसको मैनेज करेंगे, कैसे उसमें जो है बच्चों को बढ़ाएंगे। बहुत सारी चीज़ें हैं, सबके बारे में हम लोग डिटेल में बात करेंगे। तो मैंने यहाँ पर दस पॉइंट जो है लिख कर रख लिया है, आप लोगों को डिटेल में बताता हूँ। चलिए, तो हम लोग को गाँव में अगर ट्यूशन खोलना है तो हम लोग को कुछ समझना पड़ेगा। जैसे अभी हम लोग जानते हैं कि शहर के मुकाबले गांव में अभी भी हम लोग का शिक्षा कहीं ना कहीं पिछड़ा हुआ है, ठीक है। तो उसके मुकाबले ये नहीं है कि एकदम है नहीं, क्योंकि ट्यूशन क्लासेस गांव में नहीं होता है, बहुत सारे शिक्षक की कमी होता है। उसके बाद स्कूल जो होता है तो उसी में जो बच्चे पढ़ते हैं उसी तक सीमित रह जाते हैं, घर में आके खेलने लगते हैं, तो ये सब भूल जाते हैं। माँ बाप को अपने बच्चों को इंजीनियर डॉक्टर बनाना है, लेकिन उनके वहाँ पर जो है शिक्षा व्यवस्था सही नहीं है, इसके कारण उनको दूर भेजना पड़ता है अपने बच्चों को। तो ऐसा अगर हो जाए कि हम लोग गांव में ही बच्चों को पढ़ा पाएँ तो माँ बाप भी खुश हो जाएंगे, बच्चों का जो स्तर है शिक्षा का वो भी ऊंचा होगा और हम लोग का जो है थोड़ा बहुत कमाई भी हो जाएगा। तो इसके बारे में चलिए डिटेल में हम लोग बात करते हैं। तो दस पॉइंट मैंने लिख कर रखा है इसमें, तो दस पॉइंट के बारे में अच्छे से डिटेल में बात करेंगे कि कोचिंग सेंटर कैसे खोलें, उसका नाम क्या रखेंगे, उसका रजिस्ट्रेशन ज़रूरी है कि नहीं है गांव में, ऐसे शहर में खोलेंगे तो आपको ज़रूरी हो गया है, ठीक है। तो इसी तरह के दस पॉइंट है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला हम लोग का पॉइंट आ जाता है दोस्तों कि गांव में ट्यूशन क्लासेस तो हम लोग खोल लेंगे, लेकिन खोलने का जगह कहाँ पर होगा, जगह का चयन कैसे करेंगे। तो सुनिए, अगर आप गाँव में ट्यूशन क्लासेस खोलना चाहते हैं तो आपको इस तरह के जगह का चूज करना पड़ेगा जहाँ पर मतलब कि तीन चार गाँव से बच्चे आ पाएँ आसानी से, ठीक है। तो बहुत सारे ऐसे जगह होते हैं जैसे कि तीन चार गाँवों का कहीं पर एक रास्ता में जुड़ता है, तो उस रास्ते में आप बना सकते हैं जहाँ से बच्चे आसानी से साइकिल से या फिर पैदल आ सकें, ठीक है। तो इस तरह की जगह में आपको खोलना है। और अच्छा रहेगा कि अगर आपका वहीं पर घर है तो आप घर में ही अपना जो है रूम में कर सकते हैं या फिर आप भाड़े में ले सकते हैं। और गांव में आपको आसानी से भाड़ा मिल जाएगा और ज़्यादा पैसे भी नहीं लगेंगे, ठीक है। तो आपको भाड़ा आराम से मिल जाएगा। कोई ऐसा अच्छा सा जगह देख लीजिए और थोड़ा सा रूम बड़ा होना चाहिए, ठीक है। तो हम लोग का दूसरा पॉइंट आ जाता है, जैसे ही हम लोग ट्यूशन का लिए जगह का चयन कर लेंगे उसके बाद हम लोग का पॉइंट आ जाता है कि नाम इसका क्या रखेंगे। हम लोग नाम सोचने लगते हैं। तो देखिए, नाम आपको कुछ इस प्रकार से रखना है कि वो एजुकेशन से रिलेटेड हो, जैसे ज्ञान सेंटर इस तरह के रख सकते हैं, दिशा एजुकेशन, इस तरह के आप क्रिएटिव अपना दिमाग लगाइए और इस तरह के नाम सर्च कीजिए, ठीक है। गूगल पर भी सर्च कर सकते हैं या फिर अपने दिमाग से ही सर्च कीजिए तो बहुत आसानी होगा, बहुत सारे नाम मिल जाएंगे आपको, ठीक है। लेकिन एजुकेशन से थोड़ा सा रिलेटेड रखिएगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, या फिर अपने नाम से भी रख सकते हैं, ठीक है। शॉर्टकट में अपने नाम को शॉर्ट फॉर्म में करके रख सकते हैं। अब तीसरा पॉइंट हम लोग का आ जाता है कि कोचिंग क्लास की फ़ीस कितना रखें, ठीक है। तो आप उसमें बहुत सारे बच्चों को लेंगे तो अलग-अलग क्लास के होंगे, ये ज़रूरी नहीं कि एक ही क्लास के बच्चे आपसे ट्यूशन लेंगे, ठीक है। तो उसके हिसाब से आप अलग-अलग रख सकते हैं, लेकिन आपको इतना ही रखना है कि गांव के जो लोग हैं उनका जो इतना कमाई होता है उतने में वो आपको दे दें आसानी से, ठीक है। तब क्या होगा कि वो लोग को देने में भी प्रॉब्लम नहीं होगा और आप अच्छे से उनको बता भी पाएंगे। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर मैं गांव में लेता हूं तो कितना आपको 200 से 200, 300, 400, 500 तक आप ले सकते हो। उससे अगर ज़्यादा बढ़िएगा तो थोड़ा सा उन लोग को देने में प्रॉब्लम होगा, ठीक है। तो इतना में ही रखिए, 500 तक सीमित रखिए और कम से कम 100 से स्टार्ट कीजिए 500 तक, उतना काफ़ी है। उसके बाद क्योंकि अगर शहर में देखने जाए तो आपको 700, 800, 900, 1000 ऐसे तक जाते हैं, तो आप 500 के नीचे ही रखिएगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। गाँव में इतना मैक्सिमम है। उसके बाद दोस्तों ट्यूशन क्लास का फ़ी का बात हो गया। अब आते हैं हम लोग चार नंबर के पॉइंट पर, क्या कि हम लोग को कोचिंग सेंटर खोलेंगे तो इसमें हम लोग को क्या क्या सामान की आवश्यकता होगी। देखिए सामान आपको जैसे कि मान लीजिए आप गर्मियों के दिनों में खोल रहे हैं या फिर ठंडे के दिनों में, दो, दो सीजन आ सकता है। तो देखिए गर्मियों के दिनों में अगर खोलना चाहते हैं आप तो आपको जैसे कूलर, पंखा ये सब लेना पड़ेगा, ठीक है। अगर आप सर्दियों में खोलते हैं तो फिर कूलर पंखा का भी आवश्यकता नहीं, आपको बाद में लेना पड़ेगा वो। तो और क्या क्या, जैसे बेंच हो जाता है हम लोग का, मार्कर हो जाता है, बोर्ड हो जाता है। तो मैं सजेस्ट करूंगा कि आप वाइट बोर्ड लीजिए और मार्कर ही लीजिए, ठीक है। पेंसिल वाला में थोड़ा सा दिक्कत होता है, तो वाइट बोर्ड और मार्कर लीजिए जिसमें अच्छे से लिख पाएंगे, आप लोगों को बता पाएंगे, मतलब अपने स्टूडेंट को बता पाएंगे, ठीक है। तो आप लोग को बेंच ये तो लेना ही है, और ले लीजिए, टेबल ले लीजिए, इस तरह के बहुत सारी चीज़ जो आपको पता होगा, ठीक है। जनरली आपको पता ही होगा वो सब चीज़ क्या क्या हम लोग का ट्यूशन में यूज होता है, तो उसको आप ले लीजिए। उसके बाद हम लोग का जो आ जाता है पांचवा नंबर पॉइंट, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। देखिए कैसे कोचिंग सेंटर का प्रचार कैसे करें, ठीक है। तो कोचिंग सेंटर आप अगर खोल रहे हैं तो उसका अगर प्रचार आप अच्छे से करते हैं तो ज़रूरी है कि आप तक बच्चे जो हैं जल्दी पहुंचेंगे, आसानी पहुंचेंगे। जो माँ पिताजी को है जल्दी आप तक बच्चे भेजने में आसानी होगी, वो समझ जाएंगे कि कैसा ट्यूशन है, इस तरह के मतलब। लेकिन आपको प्रचार अच्छे से करना पड़ेगा। तो कैसे, इसका दो उपाय है हम लोग के पास। कैसे, देखिए आप फेसबुक से प्रचार कर सकते हैं, इंस्टाग्राम से कर सकते हैं, व्हाट्सएप से कर सकते हैं। ये हो गया ऑनलाइन। अब ऑफलाइन तरीका क्या हो गया कि आप पैम्पलेट बनवा सकते हैं, ठीक है। तो कुछ रुपए के खर्चा में आप पैम्पलेट आराम से बनवा सकते हैं, करीब पाँच सौ रुपये अगर अगर आप देंगे तो बहुत सारे पैम्पलेट आ जाएंगे, तो उसको आप बांट सकते हैं, या फिर आप बैनर खुद से बना के मोबाइल से ही बना सकते हैं आराम से, तो पिक्सल लैब एप्लीकेशन से, ठीक है। तो उसको बना के और आप फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर, व्हाट्सएप पर, ये सब में अपने दोस्तों को सबको मैसेज कर सकते हैं, तो उससे आप तक बच्चे जुड़ जाएंगे। इस तरह आसानी से आप इसका प्रचार कर सकते हैं, ठीक है।
तो इस तरह से आप प्रचार कीजिए और ट्यूशन का नाम जो है फैलाइए पहले, उसके बाद ट्यूशन क्लासेस स्टार्ट कीजिए। उसके बाद आ जाता हम लोग का कोचिंग के लिए विद्यार्थियों को कैसे आकर्षित करें। तो देखिए इसमें आप जो है पहले फीस थोड़ा सा कम रखिए, ठीक है, धीरे धीरे करके कुछ बढ़ा सकते हैं। तो फीस अगर कम रखेंगे तो विद्यार्थी ऑटोमेटिक से आएंगे। और क्या कीजिए, आपकी अगर थोड़ा सा आप पढ़ाते हैं, मतलब एक घंटा पढ़ाते हैं, तो उसके साथ थोड़ा सा गेम खेल लिए या फिर कुछ ऐसे जोक किए, कहानी सुनाए, तो क्या होगा बच्चे उससे देख कर जल्दी आकर्षित होते हैं, ठीक है। बच्चों का ये जो है अच्छा लगता है। सिर्फ उनको पढ़ाइएगा तो उनको ज़्यादा मन नहीं लगेगा, ठीक है, लेकिन आप उनको कहानी सुनाइएगा, जोक सुनाइएगा बाद में पढ़ाई के बाद, ठीक है, तो उनको थोड़ा सा अच्छा लगेगा, वो आप तक आएंगे। तो इस ऐसे आप बच्चों को आकर्षित कर सकते हैं। अब आ जाता है हम लोग का सातवां नंबर का पॉइंट कि हम लोग कैसे बच्चों को बढ़ाएंगे कोचिंग में, ठीक है। तो जैसा मैंने इससे पहले वाले आपको पॉइंट में बताया कि आप उनको कहानी सुना सकते हैं, उसके बाद जोक सुना सकते हैं, इस तरह के सुना सकते हैं। तो आप एक चीज़ और कर सकते हैं कि और ज़्यादा आकर्षित करने के लिए आप शाम शाम में या फिर कहीं भी आप फ्री हों तो बच्चों को एकत्रित कीजिए और क्या कीजिए, वहाँ पर खेल करवाइए उनसे, ठीक है, अलग अलग प्रकार के खेल करवाइए, तो बच्चों का आपके प्रति लगाव बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। इससे क्या होगा कि धीरे धीरे और भी बच्चे आप तक आने लगेंगे। तो ये बहुत ही शानदार उपाय है बच्चों को बढ़ाने का, ठीक है, अपने कोचिंग में, क्योंकि एक बच्चे दूसरे बच्चों को सुनाएंगे, दूसरे तीसरे को सुनाएंगे, इस तरह आप तक आ जाएंगे। और लोग भी, गांव के लोग जो है वो देखेंगे भी आपकी अच्छा काम कर रहे हैं, आप बच्चों को खिलाने के साथ साथ पढ़ा भी रहे हैं, बहुत सारी चीज़ कर रहे हैं, तो आप तक जुड़ेंगे बच्चे, ठीक है। अब हम लोग का आ जाता है आठवां नंबर का पॉइंट, ट्यूशन का रजिस्ट्रेशन जरूरी है कि नहीं है। तो देखिए दोस्तों, अगर आप शहर में रहते हैं तो आपको ये ज़रूरी है, क्योंकि वहाँ पर आपको ज़्यादा बच्चे मिलते हैं तो टैक्स भी वहाँ पर कटता है, ठीक है। तो अगर आप गांव में रहते तो आपका अगर इच्छा करे तो आप करवा भी सकते नहीं भी, क्योंकि गांव में उतना ज़्यादा पकड़ते नहीं है कोई ट्यूशन खोलते हैं तो, ठीक है। और शहर में यही आपको देखते हैं। तो आप क्या कर सकते हैं कि अगर झंझट आपको नहीं लगता है तो आप मत करवाइए, और अगर लगेगा कि बाद में हमको प्रॉब्लम हो सकता है, अगर 500-600 बच्चे हो जाते हैं मेरे पास, तो, तो क्या कीजिए, आपकी जहाँ पर स्कूल ये सब चलते हैं, जहाँ से जिला का हम लोग का ऑफिस रहता है, वहाँ से जाके आप तो इसका जो रजिस्ट्रेशन वो करवा सकते हैं। लेकिन अभी ज़रूरी नहीं है, आप तक एक सौ डेढ़ सौ बच्चे हो जाएँ तब करवाइए, ठीक। अभी कोई उतना आवश्यकता है नहीं इसका रजिस्ट्रेशन का। उसके बाद हम लोग का 9 नंबर का पॉइंट आ जाता है दोस्तों, कोचिंग खोलने में कुल खर्चा। तो देखिए इसका आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप कितना ज़्यादा खर्चा कर, कर सकते हैं और कितना अच्छे से आप मेंटेन करते हैं अपने कोचिंग को। तो उसके लिए बहुत सारी चीज़ें मैंने बताया कि लेना पड़ेगा, तो उसमें जो खर्चा आएगा 10 से 15 हज़ार आप कम से कम मान के चलिए, ठीक है। नहीं तो आप तो ऐसे भी रूम में बैठा के भी 2-3 से भी स्टार्ट करेंगे तो आपको जीरो खर्चा, ठीक है, समझ में आ गया। तो आपके ऊपर निर्भर करता है आप कितना खर्चा कोचिंग के ऊपर शुरू शुरू में करना चाहते हैं, ठीक है। कम कम बच्चे को लेकर पढ़ाइए, उसके बाद धीरे धीरे जैसे ही आप तक पैसे आते हैं इन्वेस्ट करते जाइए।
उसके बाद हम लोग का लास्ट पॉइंट आ जाता है कि इससे हम लोग का कुल खर्चा कितना निकलेगा, मतलब कि अपना कुल कितना कमाई होगा कोचिंग से। तो देखिए कोचिंग से कुल खर्चा हम लोग का अगर देखने जाए तो 10 से 15 मैंने बता दिया उस, तो इससे फिर हम लोग का कमाई कितना होगा। तो देखिए अगर मान लीजिए आप अच्छा खासा आपका स्टूडेंट हो जाता है तो स्टूडेंट के हिसाब से आप फीस के हिसाब से जोड़ सकते हैं कि कितना हम लोग का इसमें जो है पैसा आ, आ जाएगा महीने का। और अच्छा काम करेंगे आप तो पैसा ऐसे भी आप तक आना ही है, ठीक है दोस्तों। तो 20 से पच्चीस हज़ार रुपये आप आराम से कमा सकते हैं, इसका कोई डाउट है नहीं इसमें, ठीक है। तो आप भी स्टार्ट कीजिए कोचिंग सेंटर गाँव में, बहुत चलेगा मेरा उम्मीद है, ठीक है। और अगर आइडिया पसंद आया है तो नीचे कमेंट कर दीजिएगा एक प्यारा सा, और हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर दीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम, नमस्ते।